इसना चाहता हूं जनाब, ये इतने जहर बुजे सामानों के द्वारा कौन सी महबबत की दुकान सजा रहे थे? नहीं लेकिन फिर अगर वो ये सब करेंगे, तो क्या ही ये समझा जाए, वो ये सब करेंगे तो उनकी सदस्ता चीन ली जाएगी? लेकिन अगर आगर आप टेक्निकल देखें तो नियाले का निर्णे आ गया, अब नियाले का निर्ने आ गया तो सदस्ता जाना सभवी करें उधारन के लिए अगर आपके चैनल में कोई वेक्ति काम कर रहा है और किसी कारणवश, उसकी अपॉंटमेंट निरस्त हो जाता है, तो फिर तो चम्बर भी खाली करना पड़ेगा ना तो उसी प्रकार यदि आप कोई छात्र है जिसको की प्रवेश मिल गया किसी विश्यवध्याले में अम मालीजे वो प्रवेश गलत पाये गया वो रद हो गया प्रवेश तो फिर छात्र आवास में नहीं रह सकता फिर तो भी खाली करना पड़ेगा तो वो सांसद आवास है ना तो इस कारण से यह पूरा टेक्निकल था इस प्रॉसेस के बाद यह इस प्रॉसेस के हां अगर मॉरल की बात करें या पॉलिटिकल की बात करें तो हम यह कहना चाहते हैं कि राहुल जी यह कौन सा अहंकार है आप इम्यूनिटी के बारे में ऐसा शब्ड प्रीयोप कर देना उस पार्टी के दो पार्टी ने ऑफीशली आ अपने नेता के बारे में कहां बहुफे क्युति और दूसरी-पार्टी रोट होती तो दलीतों पिश्डों के अलंबर दारों ने देश मे dziघा दी आस समौन स रिखाज़ सबतलते में जने की हैं और देश नहीं सब्सक्राब ना करनाटक में चुनाव है 13 माई को रिजल्ट आने वाले 10 माई को चुनाव 13 माई को रिजल्ट उनका ये कहना है कि बंगला खाली करवाना आप कोट से सजा दिलवाना सदसदा चीन लेना ये सब बीज़ेपी के इशारे पर हो रहा है इरादा जो है वो करनाटक चुनाव की तैयार है वैसे जुन्लों को ये लगता है कि करनाटक चुनाव से रहुल गांधी जी का कोई संबंध है तो अब आप ये देखिए पिछले कुछ दिनों में कॉंग्रेस को संयोगवश एक ही राज्य में सरकार मनी है हिमाचल में 37,000 वोट के अंतर से पर यही वो राज्य है जहां रहुल गांधी जी रहरो नहीं गय थे हैं तो आप ये सोचिए की समस्या तो ये है की राहुल गांधी जी के आने से कोई हमारे लिए समस्या होती हDr. ऑट- WHATU तो जिस राज़े में नहीं गए महां कॉंग्रेस की संभावना फिर भी हो गई और जिस राज़े में जाके जम के परचार कर देते हैं वहां तो सब तो मुझे लगता इसका कोई राज़नीच सिल्या नगरा नहीं है अच्छा लेकिन उनको SPG सुरक्षा मिली हुई है आपकी पार्टी नहीं Z-Plus आइस टैंड करेक्ट Z-Plus आपकी पार्टी के भी कई नेताओं को यह सुरक्षा दी गई है और ऐसे में तो बंगला जो है वो तो मिलता ही है जोशी जी को मिली हुई है Z-Plus आडवानी जी को मिली जाते हैं उस पूरे जगे की सेनिटाइजिंग करते हैं रास्ते के भी उपर नजर रखते हैं यह वह सुरक्षा है जो भारत के ग्रह मंत्री को प्राप्त है भारत के रक्षा मंत्री को प्राप्त है सुरक्षा में हमने कोई कमी नहीं कि हां जहां तक यह बात है कि कौन वहा जह को लैसे तकनीकी है इसलिए मानेका था पूर्ठा तकनी की मामला है बगर एक इंपोर्टन बात मेरा मकान कैसे कहते ह명ा भी सरकारी मकान्त भी है मात भूल बात यह कि देश न्यूंडरा है पाटी मेरी है पढ़ी मेरा और मकान भी मेरा है इस सोच से बाहराना चाहिए, अब ये 21 सदी का युवा भारत, मेरा नहीं, सब कुछ देश का है, इस चीछ पर विचार करना। लेकिन वो तो इसके ठीक और लट कहते हैं, वो कहते हैं कि कहां ये मेरा मकान है, भाईया, नहरू गांधी परिवार ने तो अब भी पूरी संपत्ती देश के लिए देदी, कौन सी संपत्ती, पीन मूर्ती भावन, नहीं, सुनिये, आनन्द भावन दिया था, पहले सवाल ये पूछिए कि अंग्रेजों के जमाने में इतनी संपत्ती अरजित कैसे की थी, भाई करोड़ो रुपए का आनन्द भावन दे दिया, करोड़ो रुपए क्तमाय कैसे ये बड़ी मात्पूर बात है भाई, लेकिन मोतीलाल नहरू बहुत बड़े बैरिस्टर थे, बहुत नहरू उनसे कहीं बड़े वखील थे, तो मैं पूछना चाहता हूँ उस जमाने में, हजारो रुपए, मतलब उस जमाने का 4 जार तो आज का 4 लाक से भी ज्यादा का हुगा, मतलब 40 लाक मान लीजे, ये इतना फीस कौन पे करता था, भारत तो गरीबी और भुकमरी के दौ में था, हम तो बंगाल का फेमाइन जेल रहे थे, बाकी चीजे जेल रहे थे, तो मुकदमे किसके लड़ रहे थे, अंग्रेज बहादूर के, प्रिवी काउंसिल तक जाके मुकदमे लड़ते थे, या राजे महराजों के, और इसलिए आपको शायद पता हो, एक बड़ा फ खाते हैं डिनर हुकाम के साथ, हुकाम केते हैं ऑफिसर को, कौम के गम में खाते हैं डिनर हुकाम के साथ, रंज लीडर को है बहुत मगर आराम के साथ, यानि दिन में प्रदर्शन होता था और शाम को अंग्रेज अस्वतरों के साथ डिनर होता था, तभी तो इतनी संपत् अर्जित करने की बात कहते हैं तो हम सिर्फ एक सिंपिल सी बात कहाना चाहते हैं यह बताईये पिछले छे माहिने में आड़ानी ग्रूप में और 60,000 करोड़ रुपेगा और रायस्तान सरकार में पावर प्रोजेक्ट के लिए वो जमीन दी है सेक्ड़ो एकर माइन्स में सबसे बड़ा कॉंट्रेक्ट का मिला है 36 गड़ में 11,000 करोड रुपए का अब आईए पोर्ट में पहले महाराष्ट में महाराष्विकास अगाडी की सरकार ने दिया था अब जो है केरल की सरकार ने वह एक सवाल बार-बार आता है सवाल ये जो राहुल गांदी बारबार रखते हैं वो ये है कि कॉंग्रेस ये कहती है कि पकड़ना चाहिए था नीरव मोधी को लिलित मोधी को आप राहुल गांदी के पीछे पड़ गए जो आपने बात कही ये जितने भी भरस्टाचार करके गए हुए लोग थे मैं विनम इंग्लेंड तक जाके इंग्लेंड की सरकार पर दबाओ बनाया और आपको पता है प्रधान मंत्री जी ने भी ये बात बोली कल 22,000 करोड़ों रुपए की ऐसे लोगों की संपतियां सीज की जा चुकी है इनके जमाने में तो पासपोर्ट तक निकल के सब हो गया था और अ कुमेंटेड है इसमें कोई किंतु परंतु का स्कोप नहीं है तो इसलिए हम यह कहना चाहते हैं कि और जैसे प्रधान मंत्री ने बताए एडी ने पिछले नौ साल में एक लाग दस अजार करोड की संपतियां जप्त की तो कारवाई हमने की है और लुटाई उन्होंने की अच्छा अगला सवाल में ले रहा हूं लिक और हमारे जो खास मेमारे उसके बाद उससे सवाल लूँगा थोड़ा से इसमें डीटेलिंग है साथ फरवरी को राहुल संसद में भाशन देते हैं अडानी और सरकार के रिष्टे पर सवाल पूछते हैं उसके बाद गुजरा राहुल गंधी को दो साल की पूरी सजा होती है पूरी सजा कॉंग्रेस कह रहे ह्या़े सब कुछ साज़िष है जो राहुल के भाषन के बाद रची गई जो भाशन उन्होंने 7 परवरी को दिया Cathoald राहुल गांधी जी ने कितने भाशन दिये, कब-कब क्या-क्या बोला और उसका क्या प्रभाव रहता, अगर आपको लगें कि एक भाशन से कुछ होने वाला है, तो मेरा तो व्यक्तिकत मानना है कि राहुल जी के भाशन से भाजपा को कम और कॉंग्रेस को नुक्सान दिक हो पहले विदेश में कोई खबर शपती है, जैसे इस बार हुआ हिंडनबर्ग की रिपोर्ट शप गई, उससे पहले पेगासिस आ गया, उससे पहले किसान अंदोलन में ग्रेटा थन्बग की रिपोर्ट आ गई, उधर से रिपोर्ट शपती हो इधर बवाल होता है, मतलब इसलिए ये तो हमेशा से करते आ रहे हैं, इसका इससे कोई connection नहीं, और दूसरा में पूछना चाहते हैं, क्या Congress के नेता ये कहना चाहते हैं, कि नियायाले का नियाईक विवेक, यानि Juris Prudence of the Court, वो कम है और उनकी समझ जादा है, वो तो ये भी बोल चुके हैं, पारिवा सुनवाई हो जाती है, खड़ागट खड़ागट पूरा फैसला आजाता है, ये मैं देश में पहली बार सुन रहा हूं, कि हमेशा लोग ये कहते थे, कि साब नियायले में विलम बहुत होता है, वो पुराना फिल्म का डैलाओ यादा ना, तारीक पे तारीक पे तारीक, य जहां तारीक तारीक जल्दी आती जा रहे है, ये तो मैं जीवन में पहली बार सुनना हूं, अरे जितनी जल्दी निस्तारण उतना अच्छा रहता है, इस केस की तारीक इतनी जल्दी क्यों आ जाती है, जिस पे स्टे ले लिए जाता है, बड़ नेवदलेस, अशोग जी, सवाल, माई के आपके पास? क्यों होती है, पैगेसिस की खबर पहली बार तब नहीं छपी थी, जब सदन लगने वाला था, बहुत पहले छपी थी, एक साल पहले छपी थी, उस पे काम हो रहा था, और वो जब खबर आई, तो सरकार इतने दिन तक चुप क्यों रही, सरोचे नायलर को इंटरवेंट क् पड़ा, आकिर में क्यों बोला गया कि चलो ठीक है, पैगेसिस खरीदा है, किसके लिए खरीदा है, यह मौन है, पत्रकारों का क्यों विजिलन्स किया गया, इस पे सारी चीज़े अब कमिटी की रिपोर्ट आएगी उसके बाद भी, शेल कमपनी, शेल कमपनिया क्या होती है, ऐसी कोजी कमपनी है, कि जो इंवेस्टमेंट करती है इंडियन कमपनी में, लेकिन अपना जो टोटल कॉर्पस है, उसमें से 98.9% एक ही इंडिया के कमपनी में लगाती है, बाकि कई इंवेस्ट नहीं करती है, उस कमपनी के बारे म में पूछना जरूरी है यह इन्वेस्टमेंट तेरा कंपनी का हुआ है 80,578 करोड रुपए अडानी कंपनी में लगे है अडानी ग्रूप में लगे है उसका डाकुमेंटेशन है सरकार उन कंपनियों में हमारे प्रदान मंत्री तो विश्वगुरू है मौरिशीय बहुत छोटा देश है उसे पूछना चाहिए कि यह कंपनी का बाप कौन है अशुक जी सवाल एक्जाटली कहा है आप सेबी ने क्लिंचीट दी कहके बोल नहीं सकते कि इसमें शेल कंपनियों का पैसा नहीं है इसी सरकार ने 2018 में शेल कंपनियों के लिए कमिटी बनाई थी उसकी ने अभी तक कुछ काम नहीं है आप ढूसे जब्छ नहीं शेल कंपनियों हैं मगर सेबी का क謹 code मलनि हक estéक अधो दौक्टर से कहके बचनित अजते हम तेरफ साथा बीमारी तो है इसी लिए कहा जाता है आहिंडा प्यस्डी पर स्ने जाओगे शियों के उपूर प्रूर पिंचेट पिंपर की को नहीं प्राइमरी इन्वेस्टिकेशन में कोई चीज नहीं पाई तो ED में चले आईए मतब आपका ब्लग्टेस की रिपोर्ट नॉर्मल अगर आप ऐसा बात कह रहे हैं देश में तो सर एक और कंपनी है बैक हॉप्स का नाम सुना है कौन है यह कंपनी है कौन है इसका डारेक्टर कौन हो सकती है मानेवर शेल नहीं है यह वो कंपनी जिसमें राहूल गांदी जी डिरेक्टर हो यह ब्रिटिश कंपनी है मैं इसलिए बात कहना चाहता हूं यह बात चाहिता हूं अब यह बारा पूरी बात बोली इंट में लगे हुए इन तेरा 14 चंपनी का पैसे का सोर्च जानना चाहते और कुछ भी नहीं है ठीक है एक प्रिट अब राहूल गांदी इस दिशा में क्यों नहीं होने अब बिल्कुल बताते हैं अगर आप बिलकुल टेक्निकली देखे तो प्राइमरी इंवेस्टिगेशन से भी करेगी या फिर LIC कहें मेरा इंवेस्मेंट डूब रहा है SBI कहें कि साम मेरे पार्ट पे गलती हो रही है शेर मार्केट का रेगुलेटर कहें कि शेर मार्केट में गड़बर हो रही है अगर इन में से कुछ नहीं हो रहा तो आधार क्या है अब देखिए आधार यह है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट वो हिंडनबर्ग जो अपने देश में खुद जाच के घेरे में है आपको पता है अमेरिकन कोर्ट ने हिंडनबर्ग के उपर रोक लगा दी है कि वो किसी भी कमपनी के बारे में कोई रिपोर्ट नहीं छापेगा क्यों हिंडनबर्ग ने अडानी के शेर खरीदे शॉट टम सेलिंग की और अपनी रिपोर्ट के द्वारा शेर नीचे उसके करोड़ों रुपए कमाए जांस तो इसकी भी होनी चाहिए और यह जानते क्या होता है एक शेर मार्केट में रूल है वो यह है कि मैंने आज पैसा लगा दिया मालिया सो रुपए का शेर है मगर मैं पेमेंट कंपनी हमको एक हफ़ते बात करेगी उस एक हफ़ते में कि यदि सो रुपए का शेर 120 का हो गया तो मेरे को फाइदा आप कंपनी को फाइदा हो गया उसको 100 ने पढ़ेंगे पर अगर शेर 50 का हो गया तो आपको फाइदा हो गया शॉट सेलिंग में तो पूछना जाता हूं हिंडंबर्ग ने अडानी के शेर खरीदे ठीक लेकिन किसी के घर में डहकती हुई मेरा कहने का मतलब है उस डफ़केती में हुई इतना सारा माल मिला मौनंट कहाँ से होना चाहिए 54 पर उसके इस पृतिक ट्विड़े है उसके छोरि ही है उसके प्रतीक टोट बार गया उसके पाद सोट करोड़甚麼 इस आदमी के घर से कैसा बरामत हुआ, मैं उस पे इंटेस्टेड हूँ. ठीक है, अब मेरा थोड़ असम इस पे जाधा डाइग्रेस कर रहे हैं, आपने इसमें एक पॉइंट रखास, आपने कहा कि से भी primary agency है, जिसके through, जिसके बाद ये चीज़ें आगे बढ़ेंगी, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, राहुल की सदस्ता जाने के बाद, BJP ने एक press conference की, जिसमें आरोब लगाया कि बड़े-बड़े वकीलों की फोज है, फिर भी अदालत का दर्वाजाद नहीं खट-कड़ाया जा रहा है, Congress ये कहती है कि उनका अंदुरूनी मामला है, इससे BJP को क्या है, हाँ, बहुत अच्छी वाद आपने कही, ये बताईए, श्री पवन खेडा जी के संदर में तो चंद घंटों में को बाद तो सुनिया, यहां तो वो उस लेविल के वकीले जिनोंने आतंकवाद के आरोपियों के रात को दो बज़े सुप्रीम कोट खुलवा दिया था, आज एक हफ्ते तक कोटी नहीं जा रहे, अब या तो ये Congress की कोई राजनेथिक रण नीती है, या फिर ये Congress के परिवार के अंदर की कोई कूट नीती है, कि कुछ लोग राउल गांदी को सला दे रहे हो, कि भाई आप कोट मज जाईए, आप जेल चले जाईए, आप सहीद हो जाएंगे और उसमें उनको राजनेथिक रूप से सहीद करना चाह रहे हो, whatever the reason, अब या तो उनकी strategy है या conspiracy है तो कोई कॉंग्रेस का विक्ति बता सकता है, आप ये बात बताईए, कि जब आपके पास मौका है, आज 7-8 दिन हो गए, आप कोट नहीं जा रहे हैं, और दूसरे केसे में, चंद घंटों में, और मैंने पुना बताया, रात को दो बज़े सुप्रीम कोट खुनवा लिया था जिन उन वकीलों के फॉजवाले लोग साथ साथ दिन तक कोट ना जाएं, या फिर यह हो सकता हुझा, आज से कुछ साल पहले अगर आपसे सवाल करता, या आपकी पार्टी से सवाल करता, बलकि मैंने सवाल इसे के भी हैं, तो आप लोगों का जवाब होता था, ये कॉंग्रेस इसका इंटरनल मैटर है, आज उस इंटरनल मैटर पे आप लोग बड़ा तेजी से जवाब देने, क्या ये बात का ढर है कि राहुल का एक सिंपती तैयार हो जाएगी, एक विक्टिम कार्ट तैयार हो जाएगा, क्या बीजेपी कुछ बात का डर है? इसका बीजेपी से कोई रहें जाना नहीं है जो कुछ भी हुआ है वो तो प्योर्ली टेक्निकल ग्राउंड के उपर हुआ है अच्छा दूसरी बात राहुल गांधी से मुझे लगता है अगर आप इबांदारी से पूछ लेंगे तो दिल से कॉंग्रेस नेता हूं जादा ड हमस्या एक है दो एक राजनीत में सिध्धान फोटा है कहावत होती है पुराने जमाने में जब राजय महराजय होते थे तो क्या होता था की अगर खुष हो गए किसी से आपने मैं अच्छी बात कई तो आपको हांती दान में देदिया बढ़ और अगर अगर-ग्र कोई बाता ही हाथी पाईए कहावत यह बाता ही हाथी पाईए बाता ही हाथी पाओ यह राजनी ने बहुत ध्यान रखना चाहिए और मुझे लगता है राहूल गांदी जी एक कहावत और है ना दोहा कि बाणी एक अमूल है जो कोई बोले जानी यह तराजू तौल के तब मुक बाहरानी यानि सो बार सोच के बोलना चाहिए राहूल गांदी जी बोलने से सो बार बोलने के बाद भी शायद नहीं सोचते हैं ठीक है इस लिहाज से सिर्फ इसी पर प्रदीब जी सवाल आपका लांजू जी इस समय देश में पन में उलता है कि आखिर ऐसा क्यों है कि जाच एजेइंसी को केवल विपक्ष के नेता मिलते हैं बीजेपी के किसी नेता के किलाब भृषटाचार की जाच क्यों नहीं होती या यह मानकर सरकार चलती है एजेशिया कि बीजेपी में ब्रस्टाचार है ही नहीं देखिए ये सवाल आजकल बहुत पूछा जा रहा है तो मैं इस पर बहुत ही टेक्निकल जवाब देता हूँ ये जितनी भी पार्टी आज भ्रस्टाचार के घेरे में हैं इन लोग के कहने का भाव यह है कि 2014 में हमारी सरकार बनने के बाद यह 2014 से पहले बताईए कॉंग्रेस में कॉवन वेल्ट से लेके कोईले का घोटाला से लेके टूजी का घोटाला और मोकदमेबाजी हुई सुप्रीम कोर्ट में गए ए राजा जेल चले गए हम थे क्या तब मनमोहन सिंग जी के जमाने में केस पैरिट कहा गया चले वो छोड़ पीवी नर्समाराओ भारत के पहले प्रधानमंत्री ते जो प्रधानमंत्री पत्से हटने के बाद उनको बत और मुझरिम कोर्ट में खड़ा होना पड़ा भरस्टाचार के आरोपों में नाजीव गांदी जी देश के पहले प्रधानमंत्री ते जो सीधे वोफोर्स के माम में जेल चले गए थे 1997 में और परची फाड़न है 2014 के बाद कि मोदी जी के उपर तो भाई प्रॉब्लम क्या है कि इनका तो पूरा चरित्र और फित्रती भरस्टाचार है देखिए इन पार्टियों की एक बड़ी खास बात है नाम लेना है जातिका आगे करना है परिवार को और सत्ता में आने के बाद भरस्टाचार करना है परिवार और भरस्टाचार को बचाना है केवल यह उद्देश इसी लिए सम मिलकर एक होने का प्यास कर रहा है कल मोदी जी जूड़ बोले इसका मतलब कल मोदी जी ने एक आपने भाशन में अब मैं 2014 के पहले तो कोई एक् नहीं मैंने वही तो का आपको कि इसका मतलब भरस्टाचार के खिलाब एक्शन हुई है एक्शन कैसे हुई है कोट से भी हुई तो लेकि आइक्शन तो हुई आप यूपीय सरकार का एक के बगएर कोट के हुआ आप से बताईए बताईए कोई एक यह जो बगएर कोट के हुआ हो तूजी कोट से हुआ सी डबलुजी कोट से हुआ कोईला कोट से हुआ वह वह फोर्स पे आज कहते हैं लोग जेपीसी जेपीसी शायद बच्चों को नहीं पताओ वी शंकरानंद जॉइंट अभी क्या हुआ है अब तो और सभी से भी सवाल लेंगे एक में बता रहें क्या हुआ है सुनिये बड़ी मज़ेदार बात यह थी कि क्वाट्रोची के खिलाफ जो रेट कॉर्नर नोटिस था वो यूपीए वन सरकार के आखरी समय में वो क्वाट्रोची अर्जेंटीना मे लैंड करता है जहां भारत की एक्सेडिशन ट्रीटी नहीं है तो उसका रेट कॉर्नर नोटिस खारीज हो जाता मतब जानते क्या हुआ उसके बाद क्या करते बजाए फ्रेश रेट कॉर्नर नोटिस जारी करने के उसका पैसा उसको देकर केस खतम पैसा भी ट्रांसफर कर मतलब कुछ-कुछ ऐसा हुआ कि यह कहा गया पुलिस नाके उपर गाड़ी आएक इसको चेक करना वो गाड़ी निकल गई तो बजा इसके कि अगले नाके पर पकड़ लेना फॉइरलेस मेसिद का निकल गई तो जाने दो कोई बात पर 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 पड़ता है वो काम किया गया निरव मोदी निरव मोदी जीवित नहीं है अपने प्रयोक किया तो मोदी सर्णेम किसका होता है या तो आप सर्णेम नहीं कहते हैं लेकिन निरव मोदी बनिया समाथ से अप लड़ित मोदी भी बीसी नहीं है अचा माँ पूरा तर्क दे रही है बारबार यंदितर कॉंग्रेस का तर्क बहुत बढ़िया है आप से आपने दो नाम लिए लवित मोधी नीरव मोदी दो उधारणों पर पूरी एक जातिया एक सर्णेम को चोर कहने वाले लोग व दो उधारणों पर पूरी जाती चोर है और हजारों उधारणों के बाद नहीं नहीं आतंकवाद का मजभ नहीं होता है मगर चोरी की जाती होती है किसी कारण से यह इनकी गती हो रही है नहीं लेकिन आप राजगोपालन जी यह सवाल पर आपका टेक सुधान सुधी 303 MP BJP को है कॉंग्रस को 56 है आप क्यों बार बार पार्लिमेंट को रोक रहे हैं 303 होने के बाव जूदी पार्लिमेंट चलाना चाहिए था क्यों पार्लिमेंट को रोक नहीं इसमें आपको क्या नहीं वह मिल रहे हैं एक तो मैं यह बात अंदर लाइटर नोट कह दूँ एक दौर था जब हमारे दो MPO और आज कितने 303 यह जंता के आशिरवात से हुआ है जहां तक रोकने की बात देखिए वहां पे बहुत इस पश्वाथ 303 वासे बारत के बहुत पुरानी बंदूग मैं यह कह रहा हूं आप सरकार क्या लोचना करिए हम तैयार हैं आप भाजपा क्या लोचना करिए हम तैयार हैं आप मोदी जी के विरूद जितना विश्वमन करना करिए आपने क्या क्या नहीं बोला मौत का प्रकार मौत तरीका यह मरेंगे यह होगा जाती बोदक शब्द बोले और ये कहा तू चाहे बेच सब चलता है अगर आप भारत का अपमान करेंगे भारत में डेमोकरेशी खतम हो गई है और आप कहेंगे so called Defenders of Democracy यही word यूज यूज है जोर पने अमेरिका Defenders of Democracy वाई they are not reacting तब तो फिर आप भारत की सार्व भौमेक्ता यानि sovereignty of India भारत के constitution भारत के लोकतंत्र का अपमान कर रहे हैं तब हमने का माफी मागो बाकी तो आप गाली वक्ते रहे मोदी जी की बोटी बोटी काटने से लेके इसकी मौत मरेगा उसकी मौत मरेगा सब बोल लिया हम उसके उपर माफी मागने को हमने नहीं का हमने इस पर माफी मागने का और दुख किस बात का हुआ स्वतंत्रा के अमरत महुत सो वर्ष में उस इंग्लेंड की धरती से आपने जाके कहा जिनोंने हम पर हुकूमत की थी अरे चलिए कोई बात आपको मोदी जी के पुर्थी भाजपा सरकार के पुर्थी बहुत घ्रणा है एकाथ बार कुछ अच्छी बात भी बोल देते जैसे मोदी जी ने कहा कि हम biggest democracy नहीं है we are the mother of democracy उस इंग्लेंड में जहां खड़े होकर राहूल गांदी ने बोला वहां कायाता ने democracy शुरुवात कब से हुई मैगना काटा 1215 में आया अरे बोलिये ना करनाटक मैनुवम मंडवम ग्यार्वी शताब्दी से चल रहे थे भगवान बासवन्ना के समय में यह बोलिये ना चोल सामराज्य में बाकैदा elected representative होते थे दसवी शताब्दी से यह बोलिये कि वैशाली का पहला गणा राजी था धाई हजार साल पहले का वेदों के जमाने में सभा समित विदत गण बैठकर लोकतांतरिक तरीके से निंड़ा लेते थे आज भी राजसभा और विधानसभा और लोकसभा शब्द वहीं से आया परंतू चलिए कभी एक बार भी राहूल गांदी ने यह शब्द कभी बोले हो बताईए भारत की लोकतांतरिक परंपरा के रहे तो कभी कुछ नहीं बोला और ऐसा नहीं कॉंग्रेस ने तो नहीं ब बोला वो देश के परती अब मानना थी इसलिए उसमें माफी के बगार कोई चीज़ संब्द है अब मैं आपको कुछ सुनाना चाहता हूं प्रियंका गांधी उनका एक बयान सुनाता हूं जरा इदर लेके आए और उसके उपर में सुदान्चु जी आपसे सवाल पूचू कितना अपमान करोगे क्या यही है इस देश की परमपरा आप परिवार वादी कहते हैं तो भगवान राम कौन थे भगवान राम को बन्वास में भेर जा गया उनुन moisturizer was अपनी धर्ती कर ती अपना धर्म नेभाया क्या भगवान राम परिवार वादी थे क्या पांडव परिवारवादी थे कि वो अपने परिवार की संसकारों के लिए लड़े अब सुधानचु जी यहाँ पर बड़ा सवाल है परिवारवाद जिसको लेकर आप जाहिर दोर पर अभी आप करनाटक में कल प्रधान मंत्री जी ने भी इस पर बोला है प्रियंका ने उसका जबाब दिया आपका टेकस पर देखे पहली बात कहां भगवान राम और कहां रहा हूं जाने तो कुछ सो सोचना चाहिए दूसरी बात मुझे प्रसनता भी है देखे इसने मेरे मन में मिश्रित अनुभूती आ रही है प्रियंका जी का बयान सुनके क्योंकि महात्मा गांधी की समाधी पर खड़े ओके जहां है राम लिखा है उस राम को कालफणिक कहने वाले श्री राम Less dir के विरुद खड़े होने वाले श्री राम मंदिद के विरुद जिनके नेता वकील का चोला ओड़के खड़े होते थे राम भक्त कार्सेकों पे गोली चलवाने वाले तमसे कम राम की याद तो आई ये मेरे लिए सुखधन गूती अब परंत मुझे ये लगता है कि उनके मन में जो भाव आया शायद भारती संस्कृति का उनको पता ही नहीं है अरे भगवान राम परिवार के ल लियान के लिए वाए और एक और बात को हूँ तुम्हारा भाई यदी गलत है इसके बावजूद आप अपने भाई के पक्ष में खड़े हैं ये राम की नहीं रामन की परंपरा है कुम करण को पता था मेरा भाई रामन गलत है फिर भी उनके साथ खड़े हैं सुनिये और पांड़ों की परंपरा क्या है कि मेरे भाई यदी गलत हैं तो मैं उनसे भी लड़ जाओंगा क्योंकि अभ्यूत्थानम्म धर्मत से तदात्मानम से जान में हम तो इसलिए मुझे लगता है देखिए एक और बात पहूं कॉंग्रेस की गतियानते क्या हो गई महावारत मे सत्य और धर्म क्या है मुझे पता है पर मेरी उसमें प्रवित्ति नहीं है असत्य और धर्म क्या है मुझे पता है मेरी उसमें निवित्ति नहीं है तो वही कारण है कॉंग्रेस के लिए यह तताकतित सत्यागरह में ना सत्य के लिए प्रवित्ति है ना सत्य से निवित्ति ह लेकिन सुधान्चु जी मुझे एक बात बताईए अब चलिए आपने बताया और बहुत अच्छे एक्जाम्पल दिए लेकिन एक बात बताईए हिमंता बिस्वा सर्मा प्रधान मंत्री जी को कल्यूप के हनुमान कहते है चिराग पास्वान वो कहते हैं कि मोदी जी राम है और मैं उनका हनुमान हूँ जब वो तुलना कर सकते हैं तो यह तुलना करने में क्या बुराई ने ने हम ये बात नहीं करें देखिए कौन राम का हनुमान ये तो बड़ी नॉर्मल सी बात होती है दो भाई होते हैं लोग कहते हैं देखिए साब राम लक्षमन की जोड़ी कोई पति-पत्नी जब शादी तै होती लोग कहते हैं अरे भाई इनकी शादी हो जाएगे राम सीता की जोड़ी रहेगी वो भाव अलग है परंतु यहां पर जब आप अहंकार से बोलते हैं और प्रिष्ट भूमी क्या है प्रिष्ट भूमी वो जो मैंने गिना दिया राम थ यहां से देखेगा और आपके बड़े काबनेट मंत्री इंचिन का बयान है आप देखते ही समझ जाएंगे और सुडियो में वॉल्यूम लाउड करेगा सुनाई है अजरा एक बार अब यह बहुत चंता जनग है अब इननों ने जो आपती जनग शब्दों का इस्तमाल किया आपने सुना इनोंने किस तरीके से का गोडो की रेस में गधे दौट रहे हैं क्या आप इस बयान के समर्थन करीगाए आदेखेए अगर अगर कोई बात किसी संदर्ब में कही गई यहां तक बयान की बात है तो उस बयान को मैंने अभी आपके सामने देखा परन्तु मैं यह कहूंगा यह बात किसी को आपतिजनक लग सकती मैं मानता हूं मगर वो लोग कहेंगे जो कहते थे बोटी-बोटी काट दूँगा तो उसका जवाब क कई शब्द अनुचित होंगे परन्तु अगर आप देखें तो तुलना के अंदर एक बात है कि जमीन आस्मान का अंदर कैसे वीर सावरकर भारत के एक मात्र स्वतंता सेनानी है जिनको दो जन्मों का कारावास हुआ और कब हुआ 1910 और जाके चेक करिए 1910 में कॉंग्रेस का द्यक्ष एक ब्रिटिस सरकार का सेकेट्री विलियम वेडन बन था आप ब्रिटिस सरकार के सेकेट्री की सदारत में बैठे हुए थे और उस आदमी के खिलाब बोल ले है जिसको ब्रिटिस सरकार ने 2-2 जन्मों के कारवास की सजादी और दूसरा मैं करने चाहता हूं कभी कभी जानते क्या होता है आदमी अपनी वंस परंपरा नहीं समझता है यह बताइए सावरकर जी के लिए इंद्रा गांधी जी ने डाक टिकट जारी किया था अब इंद्रा जी सही या राहूल जी सही तो जानते क्या लगता है आव सुनिए इतना ही नहीं राष्टी स्वहम सेवक संग पर इतना बोलते हैं लाल बहादूर शास्ती जीने 65 वार में गुरू गोलवलकर जी को बुलाया था 62 की चाइना वार में संग ने राष्टी स्वहम सेवक संग ने उन नहरू जी का जिनों ने उन पर फर्दिबन लगाये थे इतना साथ दिया कि नहरू जी ने खुब प्रशंसा किया और 26 जनवरी 63 को बुलाया मगर अफसोस इंद्रा गांधी से लेकर असली गांधी से राहुल गांधी तक आते आते बुद्धी ऐसी बदल गई बतब कुछ-कुछ अब शब्द नहीं प्रयोग करना चाहता हूँ ऐसी बुद्धी हो गई ये एक लाइन में कहूं बुडा वंस इंद्रा का उपजा रा हा रही है थोड़ी देर पहरे जब हमारा जिकर चल रहा था जब हम बातचीत कर रहे थे कि नीरव मोदी के समाज से आते हैं तो कॉंग्रेस ने एक बयान उनकी तरफ से बार बार बताया जा रहा है प्ले आउन करें उसको ज़रा लाउड रखे का स्टूडियो में तो किसान है ही नहीं या तो खालिस्तानी है या आतंकी है या दलाल है या राइनेतिक पार्टी या कुछ लोग है अब ये सवाल देखें वो ये कह रहे हैं कि अगर उन्होंने मोधी शब्द का इस्तमाल किया राहुल गांदी ने तो वो पूरे OBC समाज को आपने करेक्ट किया लेकिन इसको क्या कहेंगे जो साक्षी महराज यहां पर कह रहे हैं उसके बाद मैं अपने मेहमानों के पास आँगा जैश अंकर जी के पहले कॉंग्रेस के सांसर रवनीत सिंग बिट्टू ने कहा था कि वो खालिस्तानी है और जो पंजाब इस तरह के लोग घुसे हुए यह उन्होंने कहा अच्छा एक और बात बताईए उसी आंदोलन में कम से कम हम आसाम की नेक काट दें इसका अच्छा कनेक्शन था किसान अंदोलन से मरजा मोदी ये नारा लगा इसका किसान अंदोलन से क्या कनेक्शन था और सुनिये मुझे तो दुख यह होता है कि कॉंग्रेस वालों के आप सम्मान क्या गया ये शब्द प्रियोक किया गया बिनमबरता से कहा रहा हूँ कोट अनकोट में हमने इंदरा को ठोक दिया था और मोदी के साथ भी यही करेंगे अनकोट उसके बावजूद आप उनके साथ कड़े हो और एक और बात में कह दो अब तो किसान अंदोलन सब पुरानी बात हो गई हकीकत में ये समझिये जो पंजाब के सबसे बड़े किसान निता थे वो चुनाव लड़े और जमानत जब हो गई है उत्तर प्रदेश के जो सबसे बड़े किसान निता थे वो उनके गाउं में भाजपा को वोट उस बूत पे जादा मिला ये महत्पूर्ण नहीं है उनके गाउं में वो जिस पार्टियों को सपोर्ट कर रहे थे उनको उत्रे वोट भी नहीं मिले जितने लोग उन अगर भारत के राजनीती में प्रभाब नहीं है भाजपा 303 का पाठ जाए मोधी जी का और अमिट्षा जी का जो नेत्रित्य पे भाजपा जाए जिस जगह है अगर वहां कॉंग्रेस का कोई प्रभाब नहीं है तो आप राहूल गांधी के लेके इतना बड़ा इशू क्य पहले उनाइटेट कर चुके हैं तो यह क्या स्ट्राटीजी का ली इसके क्या कारण क्या है देखे आप क्या है लुक्सान क्या है आप प्रश्ण पूछा पहली बात टेक्निकल मैंने जवाब दे दिया कि डिस्क्वालिफिकेशन इस टेक्निकल कांसीक्वेंस आप मोधी जी आए और सुनिए उत्तर प्रदेश में दस लोग सबा सीटे थी दोहजार चारो नो तक तीहत्तर उसके बाद सब मिलके एक हो गए 2019 में तब हम 63 और रहुल गांदी जी आए उसके बाद से अब एक सीट रहे गई यानि आज उत्तर प्रदेश में वो इस सिती हो इतारी का जवाब क्यों यहाइद करें हम तो बड़ी सिंपिल सी बात करें सत्ता धरी दल पर सारे विपकशी दल अटेक कर सकते हैं हम सारे दलं का उत्तर देंगे जो मुख्य विपक्षी दल ले उसको मुख्य उत्तर देंगे यह थैक्नीकली लोकसारवा में नहीं पर रहान मंत्री जी ने बहुत अच्छी बात कही कोई मुद्दा इन सारे दलों को एक नहीं कर पाया ना किसान मुद्दा ना इनके हिसाब से महंगाई का मुद्दा ना बेरोजगारी का मुद्दा क्या कर पाया E.D. ने एक कर दिया, कारण जानते क्या है औरे कोई साथ में नहीं आया है तब अपने अपने दर्थ से बेहाल है वो गीत नहीं सुना है, कौन रोता है किसी और की बात पे दोस्त सब को अपनी ही किसी बात पे रोना आया और और इतना नहीं, उनके आगे के लाइन क्या है आगे के हालत उनकी ये है कि कभी खुद पे कभी हालात पे रोना आया और जब केस निकलते हैं बात निकली तो हर एक बात पे रोना आया जैशंकर जी, आपके सवाज है जी पाई निसान्त देखिए सुधान सूजी भाजपा के सवरोस्रेष्ट प्रवक्ताओं में से एक है यह मैं मानता हूँ पढ़े लिके हैं, तार्किक बातें करते हैं अभी इन्होंने बहुत सारी बातें कहीं मैं थुड़ा सा वक्त जरूर लूँगा पॉइंट बाइज मैं भी इनसे थुड़ा सा बात कर लूँ जैसे इन्होंने कहा कि अडानी का इंवेस्टमेंट रायस्थान में हुआ अडानी का इंवेस्टमेंट सबसे जादा 36 गड़ में हुआ उसमें क्या राहूल गांदी अडानी के साथ गय थे इन्वेस्टमेंट करवाने के लिए आस्ट्रेलिया में जब आडानी गए थे तो नरिद मोदी जी साथ में गए थे इस्टेट बाइंग की चेर्मेन अरुंदती भटचारी भी साथ में थी जब माइंस की लीज दी गई थी उसमें इन्होंने मिलके वहां समझोता कराया था ए जिए किसी जाच कराए यह दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा उसमें क्या प्रॉब्लम है एक सवाल दूसरा जो है क्या भारती जनता पार्ट पहले उसका जवाब लेलू में जो आपने अभी अभी बोला है बहुत सारे लंबा हो जाएगा सर सुधान्चुजी जवाब देखिए नहीं घुमाने की कोई बात नहीं है घुमाने की बात तो जानते क्या है घुमाने की बात आपने कितनी सहस्ता से कह दिया राहूल गांधी कहे थे क्या 36 गड़ और वहाँ पर जी हां राहूल गांधी कहे थे मैं चुनोती से कह रहा हूँ उस समय करनाटक में थी राह करोड का investment आ रहा है तो हम स्वागत कर रहे हैं तो कहे भाईया उनकी अनुमत इसे हुआ है अब तो कह दो कि हटा दो आप तो शेल कंपनी है तो हटा दीजे ना वो नहीं हटा रहे हैं तर इसलिए हम मिलने की बात कह रहे हैं और दूसरा यह आपको एक और भी पैक्ट बता ठीक है उनकी company शुरू हुई राजीव गांदी जी के जमाने में मतलब आपके तीन प्रधान मंत्री और तीन मुख्य मंत्री जो करेंगे वो एकदम neat and clean है और बीच में सारा गड़बड है और वो गड़बड भी कैसा है चूंकि मुझे सेबी पर भरोसा नहीं है मुझे LIC पर भरोसा नहीं है मुझे SBI भरोसा नहीं मानेवर आपको मीडिया पर भरोसा नहीं आपको जुडी श्री भरोसा नहीं आपको आर्मी पर भरोसा नहीं आपको एयर फोर्स पर भरोसा नहीं आपको भरोसा किस पर यह बता दीजिए यह समस्या यह है कि एक ऐसा mindset बन गया है क भारत की किसी चीट में बरोसा नहीं इसलिए समस्या और आप टेक्निकल जवाब देता हूँ इन्होंने का जेपीसी गठित कर दीजे अब चुँकि आपने कहा जेपीसी जॉइंट पारलेमिल्टरी कमिटी भारत की संसत्की होगी तो भारत के किसी भी संस्तान को बुला सकती ह कि आप आईए और अपना स्टेटमेंट दीजिए तो सेबी लाइसी वगरा ने तो कोई ऐसा इशून उठाया नहीं उठाया है हिंडनबर्ग ने हिंडनबर्ग एक विदेशी कमपनी है आप मुझे भारत के संसत्का या कानून का वो क्लॉस बता दीजिए जिसमें भारत की संसत्की कमेटी किसी विदेशी कमपनी को जो भारत में काम न कर रही हो कर रही होती तो हम उसको बुला लेते उसको बुला सकती है और वो आके अपियर हो जाई कि मुझे बता दीजिए सर मैं आपके एक जानकाई के लिए बता दूँ जब बोफोर्स के लिए जेपीसी बनी थी तो बकायदे विदेश गई थी हो जेपीसी गई थी वहाँ पर जाकर जाके जुजिस कमपनी यों के साथ बात करके जाच के एक बार तो छोड़ दीजिए दूसरा सवाल जो है सर मैं आपके दूसरे सवाल पर आऊंगा सर बोफोर्स की जाच ऐसा नहीं के ऐसे हुई थी राजीव गांधी सरकार के फाइनेंस मिरिस्टर विशुनात परताप सिंग ने के एजनसी हायर की थी फेरफैक्स जिसने शेयर मार्केट में हुए घोटालों की जाच की थी उसमे मैं एक मिट आ रहा हूं के बास मुझे एक रापिट फायर राउंड करना है पहले जोरदार तालियां हो जाएं सुधान्चु जी सवाल मैं आपसे पूछूंगा आप जवाब पॉलिटिकल या एपॉलिटिकल या परस्नल दे सकते हैं लेकिन जवाब जरूर दीजेगा क्या पहले सवाल के लिए आप लोग तयार हैं? तयार हैं कि नहीं है? पहला सवाल दिखाइए ज़रा यहां पर फोटो के साथ पहला सवाल जो मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ ज़रा ध्यान से देखे पहला सवाल बहतर गांदी कौन राहूल गांदी या वरुड गांदी तालिया होनी चाहिए पहले इस पर तुदान्चु जी बहतर वो होता है जो राष्टवाद के साथ होता है इन दोनों में से कौन है समझने वाले समझ रहें ना समझे वह अनाड़ी है अरे आप समझा दीजे मैं अनाड़ी हूं सर मैंने आपको अनाड़ी नहीं समझता हूं सर ने ने अम बेना दूसरा सवाल तेयार है अब लोग BJP के दोस्त कौन है ममता बेनर जी या माया वदी बताओं ये दो बुवा हैं एक लखनों वाली एक कलकत्ता वाली दोनों भतीजों से परिशान है क्या आपकी दोनों से दोस्ती नहीं है साथ दोनों भतीजों से परिशान है हम क्या बता सकते हैं एक के भतीजे ने पैर चुचु के काम लगा दिया दूसरा का भतीजा ऐसा प्रॉब्लम क्रियेट कर रहा है कि वो अपने राज़े में परिशान है क्या आप अगले सवल के लिए तेया रहे हैं आवाजी नहीं आ रही है बड़ा दिखाईए ज़रा बड़ा स्वतंत्रता सेनानी कौन सावरकर जी या गांधी जी सुनिय 18 अगस्त 1920 को महात्मा गांधी ने हरीजन में एक आठकी लिखा सावरकर ब्रदर्स और उसमें उन्होंने ये शब्द लिखा है कि मेरी दृष्टी में सावरकर बंदू जिनमें से एक विनायक दाम उदर सावरकर से मैं लंदन में मिला हूँ मेरी नदर में वो चतुर सासी और देशवक्त हैं और ब्रिटिश राज की बुराईयों को उन्होंने मुझसे कहीं पहले पहचान लिया था बहतर और बड़ा कौन है गांदी जी का स्टेट्मेंट कोट कर दिया भाई और यह लिकित में कि ब्रिटिश राज की बुराईयों को उन्होंने मुझसे पहले पहचान लिया था यह रापिड फायर है आप इसमें पुरा अंसर इन ब्रीफ कर रहे हैं कौन है इसमें इसमें सर बहतर राजनेता कौन ओवेसी या केजरिवाल देखे दोनों में क्या बराबरी की जा सकती है बहतर बताएं कौन है सर एक जवाब दीजिए जो उधर वाले हैं दुम-दुम-धडम-धड़ईया रे सबसे बड़े लड़ईया रे इधर वाले हैं मुझे दुनिया वालों और शराबी न समझो पीता नहीं वो पिलाई गई है अब लड़ईया और शराबी में कौन बहतर वो आप मिरने लीजिए अचा थोड़ा सा रिवर्स कर देता हूँ आप पहले जवाब देजिए फिर उसके बाद एक्स्पलेशन देजिए अब कौन है इन में से बहतर राज हिंदू रिदे समराट कौन हिंदू रिदे समराट कौन लालकृष अडवानी जी या योगी आदेतिनाद जी हिंदुत्व के विशाल भवन की नीव रखने वाले लालकृष अडवानी जी और कंगूरे तक ले जाने वाले योगी आदेतिनाद जी एक चुनना है आपको प्रीज एक चुनना है आपने दोनों का फिर एक्स्प्लेशन दे दिया एक बताईए मुझे अम्मानेवर ऐसा है वो उनके पिता तुल्य हैं जो पिता तुल्य लोगों से तुल्ना नहीं की जाती है प्रेणा ली जाती है तो क्या मैं ये कहूं कि आडवानी जी जादा बड़े हिंदु हृदे समराथ है मैंने तो कहा ना पिता से तुल्ना नहीं की जाती प्रेणा ली जाती है अगला सवाल ते यारे अब लोग सुनिए वैसे एक बात बता दूँ हाँ अडवानी जी ने एक नारा दिया था जहां राम का जन्म हुआ हम मंदिर वहीं बनाएंगे और जब मंदिर का शिला न्यास हुआ तब योगी जी मुक्य मंत्री थे वो कहते राम काज कीने विनू मोही कहां विश्राम ठीक है आखरी सवाल देश का आदर्श विचार क्या है महात्मा गांदी जी या नाथू इनूराम गौड से एक सुनना है सर opener बिलकुल आपने बहुत सही कहा गांधी का राजनेतिक दर्शन गांधी का भजन और गांधी का वाक की ही आदर्श है गांधी का राजनेतिक दर्शन था रामराज गांधी का अंतिम शब्द था हे राम गांधी का रोज का भजन था रगुपत रागव राजाराम नातूराम गोटसे ने गांधी के शरीर की हत्या की और जिस दिन हलफ नामा देके कोर्ट में कहा गया कि राम कालपनिक थे उस दिन गांधी की आत्मा की हत्या हुई ठीक है अब मैं कुछ सवाल कुछ सवाल यहां से लेना जाओंगा अब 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 देश जी मेरे साथ हैं अब देश जी जरा टोन चेंज करता हूं आपकी पार्टी की ओर से चुनाओ के पहले दो बरे संदेश निकले हैं करनाटक की सरकार ने मुसल्मानों का 4% आरक्षन बंद कर दिया क्योंकि और वहां इस्वरप्पा जी कह रहे हैं कि हमारी सरकार अगर आएगी तो हम मस्जिदों से लाउड सब्सवाच चुनाओं के पहले एक और बोटों का इसी आधार पर लोगों का धुरुवी करण चाहती है और दूसरी और बरष्टा चार के आधार पर राजनितिक धुरुवी करण की और देश को ले जाना चाहती है पहली बात आपने कहीं तो बहुत इसपष्ट कर देना च कहता हूँ भारत के सम्विधान में धार्मिक आधार पर आरक्षन का कोई प्रावधान नहीं है कोर्ट एक नहीं कई बार इस्ट्रक डाउन कर चुका था करनाटक सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोरी के आधार पर मुस्लिम समाज की कुछ जातियों किया था तब EWS का रिजर कोर्स का आदेश है कि मस्जितों से लाउड स्पीकर हट जाना चाहिए और वैसे मैं आप लोगों के सुलब संग्यान के लिए बता देना चाहता हूं साओधी अरब में मस्जितों पे लाउड स्पीकर नहीं है और सबसे बड़ा दुनिया का मुस्लिम कंट्री इंडोनेशि कॉंग्रेस का यह कहना है कि हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया यह उसका गलत इंटर्पडेशन किया जाना है देखे शब्द यह था कि the so-called defenders of democracy Europe and America why they are not reacting and the majority of democracy has finished in India यही वर्ड था ना इसमें तो कोई किंतु परंत नहीं अब यह बताईए जो लोग यह कहते हैं कि बोलने की आजादी नहीं है आज तो digital data available है पिछले नौ वर्षों में प्रधान मंत्री शी नरेन मोदी जी के विरुद जितने कड़वे घटिया अब श अब तो वो साब भाजपा नहीं आइंकरों को भी तो धवेड़ देते हैं और फिर कहते हैं बोलने की आजादी नहीं है यह कितना यथार्थ के विपरीत है और दूसरा मुझे दुख इस बात का है आपको पता इस देश दूनिया में कितने परसेंट पॉपॉलेशन डेमोक जपान ऑस्टेलिया और भारत ऑस्टेलिया तो एक्स्टेंशन ऑफ योड़ोप है जपान में भी कॉंस्टिउशनल मोनार्की है प्योर एप्सिरूट कंसिस्टेंट डेमोकरेसी इंदा इंटर इस्टें हमस्फिए हमें बाई वो कौन होतें बोलने वाले और इनकी आदत य यह नहीं किया था यह क्या था भारत की संप्रभुता का आप मान भारत के लोगतंत्र का आप मान भारत की नियाव्यवस्था का आप मान कि आप दूसरे देशों बजा के गहार लगाते हैं इसलिए हमने कहा यह भारत का अपमान था और यह आपकी फितरत है पहले से लेके और तक ठीक है अब सुधान्चु जी मेरा आपसे एक पर्सनल रिक्वेस्ट है अब आपको जो भी जवाब देना है वह आपके बगल में प्लेकाट एक रखा हुआ है येस और नो कैमरा सामने लगा हुआ है आपको जो एक्सप्लेशन दे रहा है वह बाद में देदेगा लेकिन प्ले येस और जरूर दीजेगा मैं आपसे एक रापिड फायर कर रहा हुआ हूं बड़ा ठंडा ओडियंस है आप तयार हैं कि नहीं है और अगर आपको जवाब नहीं देना है तो आप एकदम स्ट्वेट प्लेकाट दिखा दीजएगा यहां पर सुधान्चु जी मेरा प सुधान्चु जी आपका कैमरा वो सामने वहां पर है मेरा पहला सवाल है आपसे बीजेपी में परिवारवाद नहीं है जवाब सर येस ओके आप कहरें नहीं है अब एक्प्लेशन कर दूं एक्स्प्लेशन अभी करें आप लेकिन यह दुरप्पा के बेटे और देखिए परिवारवाद और परिवार के व्यक्ति में होने में क्या अंतर है किसी नेता का बेटा या बेटी राजरीत में नहीं आएगा यह प्रतिवन नहीं लगाया जा सकता पर पूरी पार्टी की विरासत मेरे बाद मेरे ही परिवार के हाथ में यह परिवारवाद है जैसे निश कि दूसरा सवाल हिंदू दर्म घंत्रों की फिर से समिक्षा होनी चाहिए हाँ या ना कि ओके नहीं होनी चाहिए ठीक है उसका कारण बता दें बताइए देखिए जाब समिक्षा वो करें जिसके पास समिक्षा लाइक बुद्धी हो गई हो और मैं उधारन के एक बात बोलना चाहता हूं अभी हम नवरात्र के इस पर्व में हैं नवरात्र का पर्व हमारे चल रहा है यह बताईए आदी शक्ति इस्त्री के रूप में उधपन हुई मैं चुनोती से कहता हूं दुनिया में कोई उधारन मताई है जहां भगवान के केस में इस्तरी तब तो कोई स्थान दिया गया हो इनीशल एनरजी शुरू हुई सिर्फ पुरुष मानी गई है हमारे यहां इस्तरी मानी गई है और मैं एक छोटी सी बात देता हूं युगा पीडी को शायद ध्यान रहे आपने कभी ध्यान दिया कि यहां नव दुरुगा के रूप है हमारे यहां बहुत सारे देवता हो तो अलग है दुरुगा में भी नव रूप है यानि इस लाइक पीएचडी कि एक सब्जेट का एक एक एक्सपर्ट है तो जो लोग यह कहते हैं एक ही है वो केजी वाले हैं अब यह कहना वह हुआ कि केजी पढ़ा कोई कहे कि पीएजडी वाले समीच्छा होनी चाहिए तो मुश्किला वैसे मैं एक इंट्रस्टी थोड़ा समय लेता दो देखिए जैसे हमारे नव अर्ष शुरु होता है तो शक्ति की आरादना शुरू हता है हमारे मानाय गया है कि छैयत्रशुक्तिव पृतिपदा को सबसे पहले वर्स ग्यासि से क्रियेट होगा एनरजी जहां से आ रही है समझ रहे हैं पांच भी इसकंद माताब उसमें से नए क्रियेशन हो रहे हैं इसलिए अंतिमसित दात्रिय दिस इस प्रोसेस अफ इवलूशन अफ इनर्जी अब काई लोग बताईए बताएंगे और कहेंगे समीक्षा करो पहले पढ़ तो लेओ परिक्षा देदो लेकिन भागवजी ने खुच समीक्षा की बात की है भागवजी ने खुच समीक्षा की बात की है कुछ करंथों को लेकर अब एक और बाद अदूम यह जिसकी तरफ कह रहे हैं मैं अपने आप वह विशेले लेता हूं किसाब ढम शरीत मनस में फलाने जगह एक लाइन लिक पैले सी नहीं था उननीस सो साथ के दोस्कश्थ पहले वीची वर्ड ही नहीं था मतलब जो चीजी साथ साल पहले नहीं थी चेसो साल पहले चेम्प दी जाके एस सी वर्ड़ 1937 में आया यानि 25 साल पहले वो भी 500 साल पहले जाकर चिपका दिया तो इसलिए हम यह कहना चाहते हैं वो बात किस संदर में कहा लेकर कैसा एक्स्टापोलेशन किया जाता है समाज में लड़ाने के लिए और मैं एक ही बात कह दूँ ज्यादा नहीं इन लोगों के साथ और देता हूं जाके किताब पढ़िए डॉक्टर अंबेटकर की हूर शूद्राज चैप्टर नमबर वन पेज नमबर वन परग्राफ नमबर तीन अब उससे आदा बड़ा गया नहीं है तो लगबात अचा ठीक है अब मेरा अगला सवाल अगला सवाल अशोग भाई प्लीज एक अब मेरा सवाल है वीर सावर करने कभी अंग्रेजों को माफी नामें नहीं लिखे थे हां या ना अब एक्सक्राइशन कर दूँ ऐसा था आप कहरें नहीं लिखे थे नहीं नहीं सुनिए मैं यह कहना चाहरा हूं नहीं मैं थोड़ा सा आप माफी कह रहे हैं उस संदर में माफी तमाम लोग उस जवाने में लिखते थे मगर आपको एक रोचक बात बता दें बगएर माफी किसी के सजा माफ हुई आपको पता है सावरकर जी ने जब 1920 में तमाम लोगों की माफियां हो गई तब गांधी जी ने अपने आठिकिल में लिखा कि मुझे इस बात का दुख है कि सावरकर बंदूओं को क्यों नहीं माफी दी जा रही है उन्होंने ब्रिटिश गवर्मेंट को लिखा शचीन नास सानियाल ने लिखा कि शायद जैसा कि हमारे प्रांत में समर्थने वैसा क्यों नहीं है तब उसके बाद गांधी ने उनको लिखा कि आप एक बार माफी नामा लिखिए जिसको आप माफी नामा कहते हैं वो वास्विक्ता में क्या था वो एक रणनीत के तहट किया गया कारे रहता था परंतु एक ऐसा उधारने बगएर माफी के सजा माफ हो गई जानते क्या नह ऐसे ही जेल में गए उनके पिता जी उन्होंने मोतिला नहरू जी ने वाइसराय से बात करके उनको जेल में सारी सुब्दाइज खाने पीने की और खानसामा अनसामा सब आ गया और इस बात का उले कॉंग्रेस को नेताओं ने अपनी किताब में माई डेज भी नहरू में कि ठीक है लेकिन सुधानचु जी ये सवाल क्योंकि आपने हाँ कर दिया मैं इसको एक बार फिर से कलाड़ी जाता हूँ वीर सावरकर ने कभी अंग्रेजों को माफी नामे नहीं लिखे थे आपने लिखा है आपका कहना है कि नो उन्होंने लिखे थे राइट मेरा कहना यदि आप उसको माफी के संदर में मानते हैं तो फिर नो है ठीक ठीक अब अगला सवाल मैबूबा मुफ्ती से गडबंदन बीजेपी की भूल थी येस और नो कोई सवाई नहीं ओके येस येस जबाब आया है तालिया हो जाए आप सुनिए इस पें सवाई नहीं मेरा अगला सवाल हिंदी को राष्ट्रिय भाषा घोशित होना चाहिए येस और नो देखे येस या ये नो या पास सर पास में आप स्ट्रेट दिखा सकते हैं देखे इस विशाय में मैं सिर्व ये कहना चाहूंगा हिंदी के संदर में राष्ट्रिय भाषा क्या होनी चाहिए ये पूरे सामंजस के साथ सबके साथ मिलके तैय होना चाहिए प्लेकाट में येस और नो सर बता देज़े आपकी राएक है अगर आप ये कहने का प्रयास कर रहे हैं तो मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं हिंदी का भारत की राष्टी भाषाओं के साथ बहुत गहरा संबन्द है मगर अफसोस कि आज ये जो सवाल पूछा जाता है वो लड़ाई लगवाने के लिए पूछा जाता है और मैं जवाब देना चाहता हूं अब मराठी भाषा में सबसे बड़ा नाटक है जानता राजा और जानता राजा जब समाप्त होता है तो शिवाजी के राजी के बारे में क्या छंद बोला जाता है इंद्र जिमी जम पर बाड़ा उसुवाम और रावन सदम पर रगुकुल राजे ये हिंदी और अवधी म इसलिए बता रहा हूं यह प्रश्ण पूछने वालों का मतलब होता है वो जानते ही नहीं कि भाषाएं कहां से जुड़ी हुई है यह बताइए गुरु ग्रंद साहब का आखरी पदक्या जो आखरी अंग में लिखा है राम नाम सिमिरन करो जाके सम नहीं कोई सिमिरत ही सं का संबन है तमीलों संस्क्रिट का संबन है मगार यह तो साथ सवाल इसलिए लाना है कि लड़ाई लगवाना है ठीक अब अब अगला सवाल बड़ा क्रिटिकल है सर बीजेपी उद्धव ठागरे से दोबारा गढ़ बंदन के लिए तैयार है हां या ना सर प्लीज प्लेका हां या ना या स्ट्रेट सर क्वेश्चन इरेवेंट जैसे यह वैसा ही प्रश्ण है जैसे तो अप लेकार उल्टा करके ऐसे कर दिए तुसर यह वैसा ही प्रश्ण है कि सदन में कोई प्रस्ताव पारित कराने के लिए थे उसकी के सवाल आया है इस पें कौनकान और सियसा निसांतने पूछ फाक था ललीतन मोधी यह कहा था कि चोर और भगोड़े निजिग्वोधी ललीत मोधी एंद और किसी और विए था यह सारी सरनें मोधी क्यों होते है मोधी सरनेम वाले चोर के होते हैं, प्राबलम ये हो गई थी ये बोलते तो बच जाते हैं अच्छे सर, अब जवाब ले, एक सकेड़ बस इसी में सर, ये एनेक्सचर वन टू थी करके आ रहा है बहुत सारे परस्ट होगा, एक एक करके उत्तर देते हैं अच्छे सर, जया हुआ है, जिस समय इस देश के प्राइम ने कहा था, निती इस कुमार के डिने में खोट है come soon miss you yeah लक्स खोजी यह नहीं तो कुछ नहीं कुछ करें सिप कुछ करें कल्प सिप कल्प ऐसे या वैसे जैसे चाहो फ्रूटी सिप इटर ड्रिंक इटर लव इटर इस बार टाटा आई पी एल जीओ सिनेमा पे किसी भी स्क्रीन पे वो भी फ्री चल भाई या वैल्वोलीन चाह्म फोर्टी देता है आठ पसंट जादा मैलेच ताकि साल भर के पेटरोल खर्च में आपकी बाइक दे 2000 किलोमेटर जादा चलने का बादा आपका वीजा कार्ड आड हो गया है जब जाहो जहां भी चाहो सिर्फ तस रुपए में जिंदगी की कठिन पहेली कमाते हैं तो जी नहीं बाते खर्चते हैं तो खाली हो जाते हैं बचाते हैं तो फस जाते हैं निवेश करें तो कहां करें अब आ गया है मनीनाई आपकी अपनी भाषा में देश का पहला परसनल फाइनसर जो रखे आपकी जेब का खयार अभी डाउनलोड करें मनीनाई आजादी पैसे की एक नई सुभा फिर आई है ली खुशियोंने अंगड़ाई है जोगते पीछे अब दोड रहे वो सोगात जो ऐसी भाई है चूले घरगर सुलग रहे अब बचत की बारी आई है शीयत्तर लाग परिवारों को एलपीजी के सिलिंडर पांच सो रुपए में महया कराई जाएगी इंदिरा रसुई यूजना का विस्तार ग्रामिन कस्बों में भी किया जा रहा है जिस से रसुई की संख्या दो हजार तक की जा रही है मुख्य मंतरी निशुलक बिजली यूजना के तहट सौ यूनिट प्रतिमाह तक बिजली का उभ्योग करने वाले उपभुगताओं को निशुलक बिजली 8000 आंगन बाड़ी, 2000 मिनी आंगन बाड़ी और 250 माँ बाड़ी केंद्र खोली जाएंगे समाजिक सुरक्षा पेंशन के सभी लाबहार्थियों को न्यूनतम 1000 रुपे प्रतिमाह पेंशन वचत बढ़त और राहत के संकति की तयारी है एक नई सुभाब आई है वी खुशियों ने अगड़ाई है Dream Sale के ओपर इतने बड़े है कि इनके आगे तो बड़े बड़े भी छोटे पड़ जाएंगे Dream Sale, win luxury cars, phones and guaranteed discounts. Make your team now इस खेल में आदत लगना या आर्तिक जोखिम संभव है जिम्यदारी से खेले Kingfisher, the king of good times. इस प्रोग्राम की सहप्रायों जग. जूपी, दस मिनट में गेम हो जाएगा. खेलो और जीतो लाखों तक कैश. State Bank of India, the banker to every Indian. ये है देश का नमबर वन.